हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का gk track यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके लिए 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो कि 2019 के Current affairs के क्वेश्चन है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है ये, तो इसलिए वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिएगा। और अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही उसके साइड में बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आप आने वाली सभी वीडियो को देख सकें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा पेश बजट में प्रत्येक दुल्हन को एक तोला सोना दिए जाने की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, असम। असम राज्य सरकार के द्वारा जो अभी हाल ही में 2019-20 का बजट पेश किया गया है, ये बजट असम के वित्त मंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने पेश किया है। आपको ध्यान रखना है। इस बजट में कहा गया है कि प्रत्येक दुल्हन को एक तोला सोना दिया जाएगा और गरीबों के लिए एक रुपये प्रति किलोग्राम चावल भी दिया जाएगा। तो आपको ये दोनों पॉइंट याद रखने हैं। और देखिए जो वर्तमान में असम के मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल हैं और यहाँ के राज्यपाल जगदीश मुखी हैं। तो आपको ये सभी ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर हाल ही में एशिया एलपीजी सम्मेलन आरंभ किया गया? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, नई दिल्ली। देखिए केंद्रीय पेट्रोलियम व प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने नई दिल्ली में एशिया एलपीजी शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया। और देखिए इस सम्मेलन की जो थीम थी एलपीजी जीवन के लिए ऊर्जा, ये इस सम्मेलन की थीम थी। तो आपको ये जरूर याद रखनी है। और ये कहाँ पर इसका आरंभ किया गया था, इस सम्मेलन को कहाँ पर आरंभ किया गया? नई दिल्ली में आरंभ किया गया। तो आपको ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य ने कालिया छात्रवृत्ति योजना 2019 शुरू की है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ओडिशा। देखिए ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी ने इस योजना की शुरुआत की है, कालिया छात्रवृत्ति योजना। देखिए इस योजना के तहत किसानों के बच्चों के लिए उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए छात्रवृत्ति दी जाएगी, आपको याद रखना है। और इस योजना का नाम क्या रखा गया है? कालिया छात्रवृत्ति योजना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से किस टीम ने वर्ष 2019 का रणजी ट्रॉफी खिताब जीता है? देखिए ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसे जरूर याद रखिएगा। 2019 का रणजी ट्रॉफी का खिताब विदर्भ ने जीता है, तो यहाँ पे इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, विदर्भ टीम ने जीता है, आपको याद रखना है। और इसने फाइनल में सौराष्ट्र को हराया था और इसका जो फाइनल खेला गया था नागपुर में खेला गया था, आपको याद रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे हाल ही में नागरिक उड्डयन सचिव नियुक्त किया गया है? राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, प्रदीप सिंह खरोला। तो आपको याद रखना है, इन्होंने जो स्थान लिया है राजीव नयन चौबे का इन्होंने स्थान लिया है। अब नया नागरिक उड्डयन सचिव प्रदीप सिंह खरोला को बनाया गया है, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में किस राज्य ने डॉल्फिन की एक प्रजाति को राज्य का राजकीय जलीय जीव घोषित किया है? राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा पंजाब। देखिए, ब्यास नदी में पाई जाने वाली सिंधु नदी डॉल्फिन को पंजाब राज्य का नया जलीय जीव घोषित किया गया है। आपको जरूर याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, पेट्रोलियम सचिव एम एम कुट्टी के अनुसार 2.25 करोड़ टन खपत के साथ कौन सा देश दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा एलपीजी उपभोक्ता देश बन गया है? देखिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसे जरूर याद रखिएगा। यहाँ पे इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा भारत। भारत पूरी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा एलपीजी उपभोक्ता देश बन गया है। अगर हम बात करें कि प्रथम स्थान पर कौन सा देश है, तो आपको याद रखना है चीन। चीन प्रथम स्थान पर है। और यहाँ पर जो भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता देश बना है, इसमें जो सबसे ज़्यादा योगदान है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का है। देखिए, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के चलते ही भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता देश बना है। देखिए, इस योजना की शुरुआत मई 2016 में की गई थी, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की, और इसकी जो टैगलाइन थी स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन, इस योजना की टैगलाइन थी। आपको ये सभी ध्यान रखना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में नासा की हबल दूरबीन द्वारा खोजी गई बोनी आकाशगंगा को क्या नाम दिया गया है? सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा बेदिन वन। देखिए, नासा जो अंतरिक्ष एजेंसी है ये अमेरिका की है, तो अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा की हबल दूरबीन द्वारा एक नई बोनी आकाशगंगा की खोज की गई है, इसका नाम बेदिन वन रखा गया है, तो आपको याद रखना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, किस राज्य में चल रहे एंडोसल्फान आंदोलन को हाल ही में समाप्त करने की घोषणा कर दी गई है? सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा केरल। केरल राज्य में यह आंदोलन चल रहा था, एंडोसल्फान आंदोलन। देखिए, इस आंदोलन के बारे में आपको बता दूं, देखिए एंडोसल्फान एक प्रतिबंधित कीटनाशक है। बच्चों में इसी कीटनाशक के संपर्क में आने की वजह से स्वास्थ्य संबंधी जटिलताएं पाई गई, साथ ही कुछ बच्चों में जन्मजात विकृति या विकलांगता भी पाई गई थी। तो इसी कारण से यह आंदोलन चल रहा था, लेकिन अब इस आंदोलन को समाप्त करने की घोषणा कर दी गई है, तो आपको ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी महिला क्रिकेटर 100 अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच खेलने वाली पहली एशियाई महिला क्रिकेटर बनी है? इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा सना मीर। देखिए, सना मीर पहली एशियाई ऐसी महिला क्रिकेटर बनी है जिन्होंने 100 अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच खेले हों, तो आपको ध्यान रखना है, ये पाकिस्तान की पूर्व कप्तान थी। और देखिए, ये वेस्ट इंडीज के खिलाफ इन्होंने सौवां अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच खेला है, तो आपको ये ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देश के 22वें अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि एम्स की स्थापना हरियाणा में किस स्थान पर की जाएगी? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा रेवाड़ी। देखिए ये क्वेश्चन मैं आपको पहले भी एक बार करवा चुका हूँ। मैंने जो वीडियो बनाया था बजट 2019-20 का, उसमें मैंने ये क्वेश्चन कराया था। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो आप उसे ज़रूर देखिएगा, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है वो। आने वाले एग्जाम में आपको वहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो बाईसवां अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान है यानी कि एम्स, उसकी स्थापना हरियाणा के किस जिले में की जाएगी? तो रेवाड़ी जिले में की जाएगी, तो आपको ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में सीबीआई का निदेशक नियुक्त किया गया है? राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा ऋषि कुमार शुक्ला। देखिए भारत की प्रमुख जांच एजेंसी सीबीआई का नया निदेशक ऋषि कुमार शुक्ला को नियुक्त किया गया है, तो आपको जरूर याद रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने महिलाओं का वर्जिनिटी टेस्ट कराने को अपराध घोषित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा महाराष्ट्र सरकार। देखिए महाराष्ट्र सरकार ने महिलाओं का वर्जिनिटी टेस्ट कराने को दंडनीय अपराध घोषित किया है, तो आपको ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। परमाणु टेक 2019 सम्मेलन निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किया गया? तो ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा नई दिल्ली। आपको ध्यान रखना है। देखिए इस सम्मेलन में परमाणु ऊर्जा और विकिरण प्रौद्योगिकी से संबंधित मुद्दों पर विचार विमर्श किया गया था, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 के विरोध में निम्न में से किस मणिपुरी फिल्मकार ने अपना पद्मश्री पुरस्कार लौटा दिया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अरिबम श्याम शर्मा। इन्होंने अपना हाल ही में पद्मश्री पुरस्कार लौटा दिया है, आपको ध्यान रखना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आईसीसी की ताज़ा महिला वनडे बल्लेबाजी रैंकिंग में तीन स्थान की छलांग लगाकर किस भारतीय ओपनर ने पहला स्थान हासिल कर लिया है? देखिए ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको जरूर याद रखना है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा स्मृति मंधाना। आईसीसी की महिला वनडे बल्लेबाजी रैंकिंग में ये प्रथम स्थान पर हैं, आपको जरूर याद रखना है। और अगर हम यहाँ पर बात करें मिताली राज की, जो वनडे क्रिकेट की कप्तान है इस समय पर, महिला वनडे क्रिकेट की कप्तान है, तो इनका जो स्थान है आईसीसी की बल्लेबाजी रैंकिंग में पांचवा इनका स्थान है, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति शावकत मिर्जियोयेव के आदेश पर देश में किस विषय को पढ़ाने पर लगा बैन हटा लिया गया है?
सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा राजनीति शास्त्र। देखिए, जो उज्बेकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति थे उन्होंने राजनीति शास्त्र की पढ़ाई पर बैन लगा दिया था, लेकिन अब जो उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति हैं शावकत मिर्जियोयेव, इन्होंने इस बैन को हटा दिया है, तो आपको ध्यान रखना है। और देखिए यहाँ पर जो उज्बेकिस्तान की राजधानी आपको ध्यान रखना है क्या है, ताशकंद उज्बेकिस्तान की राजधानी है और इसकी मुद्रा उज्बेकिस्तान सोम है, तो आपको दोनों ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व कैंसर दिवस निम्न में से किस दिन को मनाया जाता है? देखिए काफ़ी आसान क्वेश्चन है ये, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा चार फरवरी। चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा यानी कि आईपी सूचकांक में भारत आठ स्थानों की छलांग के साथ कितने पायदान पर पहुंच गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा छत्तीसवें स्थान पर। भारत की जो इस समय पर रैंकिंग है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा में छत्तीसवीं रैंक है, तो आपको ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है, इसरो द्वारा हाल ही में लॉन्च किए गए चालीसवें संचार उपग्रह का क्या नाम है? देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो आप इसे भी जरूर याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जी सैट इकतीस, यानी कि जी सैट थर्टी वन चालीसवें संचार उपग्रह का नाम है, जिसका अभी हाल ही में फ्रेंच गुयाना के अंतरिक्ष केंद्र से सफल परीक्षण किया गया, तो आपको ध्यान रखना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। विश्व का सबसे अधिक व्यस्त हवाई अड्डा किसे घोषित किया गया है? देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। आप सभी लोग कहते थे कि वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन पूछिएगा, तो मैंने आज ये क्वेश्चन आपसे पूछा है, तो आपको इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना। साथ ही आप हमारे पहले के सभी वीडियो को देख सकते हैं, वे सभी आपके आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।